Hello, good afternoon friends. आज मैं यहाँ पर एक नई वैकेंसी के बारे में बात करने वाली हूँ जो कि है होम गार्ड की भर्तियाँ। ये अभी हमारे हरियाणा में आ चुकी हैं और भी बहुत सारे स्टेट्स में आने वाली है। ये वैकेंसी एक ये ऐसी वैकेंसी होती है जिसके सबके अलग-अलग रूप मतलब कुछ नियम चेंज किए गए हैं। खासकर मैं आपको वो बताने वाली हूँ कि कौन-कौन सी जो नियम है वो चेंज किए गए हैं इस भर्ती प्रक्रिया में। सबसे पहली बात, यदि किसी को मैं बात करूं तो होमगार्ड की जो भर्ती, इसमें कोई एग्जाम नहीं होता है, तो ये बिना एग्जाम के वैकेंसी, मतलब बिना एग्जाम के भर्ती होती है। इसमें कुछ पॉइंट्स देखे जाते हैं कि आपको वो वो पॉइंट्स फिल करने होते हैं और यदि आप क्वालिफाई करते हैं उसके बाद का क्राइटेरिया, या जो आप मेरिट में नंबर मिलते हैं सारे पॉइंट्स को क्वालिफाई करने के बाद जो आपको मेरिट में नंबर मिलते हैं, फिर उसके बाद मेरिट बनती है, उसके बेसिस पे आपका इसमें सिलेक्शन होता है। तो हम इसमें बात कर लेते हैं कि आगे क्या-क्या होने वाला है। फर्स्ट है, डिपार्टमेंट नेम क्या है, होमगार्ड डिपार्टमेंट से ये भर्तियां मिलेंगी। रिक्रूटमेंट जॉब प्रोफाइल जो रहेगी home guard recruitment 2020, post of the name home guard का रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट वेरियस रहेंगी, क्योंकि हाँ ये हमेशा देखा गया है प्रीवियस ईयर में कि जब भी होमगार्ड की भर्तियां होती हैं बहुत बल्क में भर्तियां होती हैं। एप्लीकेशन आपका ऑनलाइन होगा और जॉब लोकेशन ऑल इंडिया होगी। और ऑल इंडिया मतलब ये सब स्टेट वाइज होता है, स्टेट वाइज, फिर आपका स्टेट में डिस्ट्रिक्ट वाइज, डिस्ट्रिक्ट के बाद ब्लॉक वाइज। कुछ कुछ बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो कि जरूरी रहेंगी, जो आपको जानना होगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें एज क्या होगी। तो एज जो भी रहेगी, S C S T candidates के लिए 5 ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। To the extent of service rendered in the armed force, unreserved के लिए 3 साल, नॉन क्रीमी लेयर्स के लिए 6 इयर्स एंड ST ST के लिए 8 इयर्स। मतलब इसमें उनके लिए भी रिजर्वेशन की बात की गई है जो भी एक्स सर्विसमैन होते हैं आर्मी में या किसी भी डिफेंस से काम करके आए होते हैं, उनके लिए बात करी गई है। फिर हम बात करते हैं candidate who had ordinarily been domiciled in state of Jammu Kashmir during the period of from January 1980 to 1 December 1989, जिन्होंने जम्मू कश्मीर का जिनके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है या फिर जो 80 से 89 के बीच में वहां पर रहे हैं उनके लिए भी रिलैक्सेशन मिलेगा। अनरिजर्व वालों के लिए 5 इयर्स, ओबीसी वालों के लिए non OBC non creamy layer 8 year, SC ST 10 years. ऐसे हमारे सारे जो है ना रिजर्वेशन में ईयर्स आपको मिलेंगे, रिलैक्सेशन मिलेगा सबके लिए जो जो भी उस कैटेगरी के लिए फॉलो करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि।
इसमें आपकी ग्रेजुएशन क्या मानी मांगी जाती है, क्वालिफिकेशन। वैसे तो होमगार्ड में टेंथ और ट्वेल्थ क्वालिफाई होना चाहिए, उसके बाद ग्रेजुएशन डिग्री यदि आपके पास है तो वो भी बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आता है मेल की हाइट। मेल की हाइट जो हमारी होती है 160 सेंटीमीटर होती है और फीमेल की हाइट होती है 152 सेंटीमीटर। अब क्या होता है, जो एग्जैक्ट यदि हम हाइट की बात करते हैं तो जनरल कैटेगरी के लिए 167.7 सेंटीमीटर चाहिए होती है और वहीं एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए 162.6 सेंटीमीटर। उसके बाद हम चेस्ट एक्सपांशन की बात कर लेते हैं। ये बात की जाती है 78.8 centimetre and 76.5 centimetre, 83.8 centimetre and 81.5 centimetre. अब क्या होगा आपका जो होगा, मतलब ये जो रिटर्न टेस्ट है ना, रिटर्न टेस्ट की जगह क्या इसमें आपके ये कुछ कुछ लोग कराते भी है रिटर्न टेस्ट, मतलब ये स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। उसके बाद क्या होगा, आपका दौड़ आएगी, तो जो दौड़ के आपके नंबर रहेंगे, मीन्स आपको रनिंग करनी रहेगी, उसके जो रहेंगे थर्टी नंबर रहेंगे। तो आपको हजार मीटर की दौड़ पूरी करनी होती है। यदि आपने वो तीन मिनट चालीस सेकंड में पूरी की है तो आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे। यदि आपने तीन मिनट बीस सेकंड में पूरी की है तो आपको तेईस अंक मिलेंगे। आपने तीन मिनट और दस सेकंड में पूरी की है तो आपको पूरे के पूरे तीस अंक मिल जाएंगे। इसमें फिजिकल टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यदि हम महिलाओं की बात करते हैं तो महिलाओं में सिर्फ आठ सौ मीटर की दौड़ होती है, आठ सौ मीटर की दौड़ होती है जो कि आपको करनी होती है चार मिनट तीस सेकंड में यदि आपने पूरी की है। ये सबसे ज्यादा मैक्सिमम टाइम है जो आप ले लेते हो। यदि इससे ज्यादा आप मैक्सिमम टाइम लोगे तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे एग्जाम से, उसमें पंद्रह अंक मिलेंगे आपको। तीन मिनट चालीस सेकंड में आप पूरा करते हो तो आपको तेईस अंक मिलेंगे। आप तीन मिनट पंद्रह सेकंड तक पूरा करते हो तो आपको तीस के तीस पूरे अंक मिल जाएंगे। तो यदि आप देख सकते हो कि पांच सेकंड का डिफरेंस है और यहाँ पे दो मीटर का टू हंड्रेड मीटर्स का डिफरेंस है, किसमें, गर्ल्स और बॉयज में। अभी इसकी कोई भी ऐसे डेट आई नहीं है, लेकिन ये है कि फॉर श्योर 2022 में एग्जाम आएगा, क्योंकि 22 और 23 जो है एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आने वाली है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहने वाली है किसके लिए, जो भी स्टूडेंट्स हैं वो प्रिपेयर कर रहे हैं किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, उनके लिए ये बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहेगी, क्योंकि इस ईयर में बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं। तो आप अपनी तैयारी को जारी रखें, बहुत मोटिवेटेड रहें और पढ़ाई करते रहें। Thank you very much.